होता है, अगर हम उसको घर के बाहर छोड़ देते हैं, बारिश होती है, धूप होती
हाय बच्चा लोग, मैं तुम्हारा स्पाइडरमैन। तुम लोग सोच रहे होगा कि अपन यहाँ।
तो हम देखेंगे कि भैया ट्रस्ट मी मेरे दोस्त, तुमने अभी सिर्फ ट्रेलर देखा है, पूरी पिक्चर तो तुम इस वीडियो में देखने वाले हो। So hey hi everyone, this is your host and mentor Prem Pandey, welcoming you all to another exciting video of Educational Hix. कैसे हो मेरी जान? I hope मजे में होगे। आज के इस वीडियो से हम class 10th के science की पूरी सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। खुश तो बहुत होगे। वैसे हमने चैप्टर नंबर 1 को इसलिए पिक किया है क्योंकि ये आपकी केमिस्ट्री का पहला चैप्टर है, साथ-साथ में आपके बुक का भी पहला चैप्टर है, Chemical Reactions and Equations. अच्छा, ये होता क्या है? इस चैप्टर की अगर टाइटल की हम बात करें, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन का मतलब क्या होता है? चलो तुम्हें ना मैं कुछ डे टू डे लाइफ से जुड़ी कुछ एग्जांपल्स देता हूं और मुझे बताना कि भाई इन एग्जांपल्स में हुआ क्या था। अभी कल रात की बात है, मम्मी ने ना मेरे को रात में दूध दिया और वो दूध मैं भूल गया पीना और सुबह तक वो दूध फटके पनीर हो गया था। क्या हुआ? दूध फटके पनीर हो गया। ऐसे ही एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूं। कोई भी लोहा, कोई भी आयरन होता है, अगर हम उसको घर के बाहर छोड़ देते हैं, बारिश होती है, धूप होती है, कुछ दिन बाद वो जो लोहा होता है ना वो रस्ट पकड़ लेता है, यानी जंग लग जाती है उसमें। क्यों क्यों होता है ऐसा? ऐसे ही एक और एग्जांपल ले लो आप, ग्रेप्स यानी अंगूर का। जो अंगूर होता है ना, अंगूर को अगर तुम कुछ दिन रख दो ना, वो ऑटोमेटिक सड़ जाता है। क्यों सड़ता है ऐसा? फर्मेंटेशन हो जाता है उसमें। क्यों होता है ऐसा, ये भी मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा आपने देखा होगा कि जो खाना होता है ना, जो खाना बनता है, पहले खाना बनने के पहले कुछ और होता है, सब्जी कटती है, इसके अलावा हमारा तेल, मसाला, जीरा, जो कुछ भी होता है उसको जब हम डालते हैं तो एक हमें नया चीज मिल जाता है, खाना अलग ही दिखता है, है कि नहीं? ऐसा तो नहीं है ना खाना पकाने के पहले भी वैसा दिखता है, खाना पकाने के बाद भी वैसा दिखता है, बिल्कुल नहीं ना। ऐसे ही जब हम सांस लेते हैं, हम ऑक्सीजन लेते हैं, एक नई चीज कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। क्या हुआ इन सब सिचुएशंस में? भाई हमने देखा ना कि जो पहली चीज थी वो दिखने में बिल्कुल अलग थी, उसकी प्रॉपर्टी बिल्कुल अलग थी, लेकिन जो दूसरी चीज थी वो दिखने में बिल्कुल अलग थी और उसकी भी प्रॉपर्टी बिल्कुल अलग थी। ये कैसे हो गया? एक ही चीज दो अलग-अलग रूप में कैसे पाया गया? ये हुआ यूं कि भैया इनके बीच में हुआ है केमिकल रिएक्शन। क्या होता है केमिकल रिएक्शन? ये तो भैया आपने नया टर्म बोल दिया, कैसे पता चलेगा हमें कि केमिकल रिएक्शन हुआ है या नहीं हुआ है? यस, कैसे पता चलेगा? मैं आपको चार ऐसे क्राइटेरिया दे रहा हूं ना, जिससे अगर कहीं भी केमिकल रिएक्शन होता है तो आप झट से पता लगा लोगे कि भैया केमिकल रिएक्शन हुआ है। तो चलिए आपके चलते हैं एनसीईआरटी बुक में और आपको सिखाते हैं कि Chemical Reaction and Equations में आपको क्या पढ़ना है आपके class 10th के लिए। सो लेट्स गो। सो आइए एक्टिविटी 1.1 यानी class 10 की पहली एक्टिविटी आपको मैं प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं। एक चीज याद रखो यार कि स्कूल में अगर आप अपने लैब में ये एक्टिविटी कर रहे हो ना, तो आपको आई प्रोटेक्शन पहनना बहुत जरूरी है। आंखों पे चश्मा लगा के रखो, जलन होने लगेगी नहीं तो, ठीक है। अच्छा, इस एक्टिविटी से हम क्या सीखेंगे, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ चीजें चाहिए ये एक्टिविटी करने के लिए। कौन कौन सी चीजें चाहिए? सबसे पहले आपको मैग्नीशियम रिबन चाहिए। ये कहां मिलेगा भैया? ये आपको केमिस्ट की दुकान पर मिल जाएगा, ठीक है। मैग्नीशियम रिबन के अलावा आपको बालू कागज चाहिए, जिसको हम सैंड पेपर कहते हैं, ये आपको बिल्डिंग मटेरियल वाली दुकान पर मिल जाएगा। इसके अलावा आपको पेयर ऑफ टोंग्स यानी चिमटी चाहिए, ठीक है। जो मम्मी रोटी पकाती है ना, बस वही वाली चिमटी चाहिए। मम्मी से 2 मिनट के लिए मांग लेना, मम्मी हमें प्रैक्टिकल करनी है, ठीक है। अच्छा, और क्या चाहिए? और हमें चाहिए स्प्रिट लैंप। स्प्रिट लैंप क्यों चाहिए? जलाने के लिए। आप स्प्रिट लैंप की जगह पर कैंडल का भी यूज कर सकते हो। अगर आपके पास वो सिगरेट जलाने वाली लाइटर है तो बस लाइटर का भी यूज कर सकते हो, ठीक है। तो कुछ भी जलाने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। और इसके अलावा आपको चाहिए वॉच ग्लास। और वॉच ग्लास आप नहीं जानते अगर, तो मैं आपको बता दूं, जो वो जो कांच वाली प्लेट होती है ना, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। नहीं तो जो चाइना की मिट्टी वाली प्लेट आती है वो भी आप यूज कर सकते हो। तो इन चीजों की जरूरत हो पड़ेगी आपको ये एक्टिविटी करने के लिए। चलो प्रैक्टिकली करते हैं इस एक्टिविटी को। सबसे पहले हम क्या लेंगे, हम लेंगे मैग्नीशियम रिबन, ठीक है। मैग्नीशियम रिबन हमने ले लिया। ये मैग्नीशियम रिबन के अलावा आपको लेना है बालू कागज अपने हाथ में, ठीक है। अच्छा, ये जो मैग्नीशियम रिबन है ना, ये लगभग 2 सेंटीमीटर लंबा होना चाहिए, कम से कम 2 सेंटीमीटर तो होना ही चाहिए, थोड़ा सा बड़ा लो, ठीक है। अच्छा ठीक है, हमने एक तरफ मैग्नीशियम रिबन ले लिया, हमने एक तरफ बालू कागज ले लिया। अब क्या करना है भैया, अब आपको clean a magnesium ribbon by rubbing with sand paper, इसको साफ करना है। क्या करो, बालू कागज से इस मैग्नीशियम रिबन को रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के साफ कर दो, ठीक है। अच्छा कर दिया भैया। उसके बाद क्या करना है, hold it with pair of tongs. अब आपको क्या करना है, मैग्नीशियम रिबन को ना ऐसे चिमटी से पकड़ लेना है, ठीक है, पकड़ लिया हमने। उसके बाद क्या करना है, burn it using a spirit lamp. अब आपको इस मैग्नीशियम रिबन को जलाना है मोमबत्ती का यूज करके, ठीक है, और या बर्नर का भी यूज कर सकते हो आप, इसको जलाओ, ठीक है। एंड कलेक्ट द एश, आप इसको जलाओ, इस मैग्नीशियम रिबन को जलाओ जलाओ जलाओ। मैग्नीशियम रिबन जब जलने लगेगा ना, तो इसमें से क्या निकलेगी, ऐश निकलेगा, राख निकलेगी, ठीक है। राख को इकट्ठा कर लो इस प्लेट में, देख रहे हो राख नीचे से गिर रही है। ये जो मैग्नीशियम रिबन जल रहा है इसकी राख इस प्लेट में गिर रही है, देख रहे हो ना आप, बिल्कुल। तो चलो हमने बहुत सारा राख इकट्ठा कर लिया। अब व्हाट डू यू ऑब्जर्व, तुमने क्या देखा भैया? हमने देखा कि ये जो मैग्नीशियम रिबन है ये ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जलता है। भाई देखो, कोई भी चीज अगर जलती है ना तो वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ही जलता है, मतलब इन्वायरमेंट है ना ये हमारा, ये पूरा इन्वायरमेंट है हमारा, और इन्वायरमेंट में क्या होता है, इन्वायरमेंट में होता है oxygen. तो हमने क्या देखा? हमने देखा कि जो मैग्नीशियम रिबन है ये ऑक्सीजन में जला है, ठीक है, burns in oxygen with dazzling white flame. ये जब जलेगा तो ये व्हाइट कलर का फ्लेम देगा, ठीक है। अच्छा, जलने के बाद ये जो राख मिली है ये मैग्नीशियम ऑक्साइड है। तो ये रहा हमारा पूरा एक्टिविटी। इस एक्टिविटी में हमने सीखा कि जब हम मैग्नीशियम रिबन को ऑक्सीजन में जलाएंगे तो हमें जो राख मिलेगी ये व्हाइट पाउडर सी राख होगी, ये व्हाइट पाउडर है, ठीक है, ये व्हाइट पाउडर जैसा आपको कुछ मिलेगा। और ये जो व्हाइट पाउडर मिलेगा वो क्या है? वो है हमारा मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है। इस एक्टिविटी से मैंने आपको ये दिखाया कि भाई जब भी हम मैग्नीशियम को ऑक्सीजन में जलाएंगे ना तो बहुत सारी हीट और लाइट निकलेगी, बहुत सारी हीट निकलेगी और बहुत सारी लाइट निकलेगी, और इसलिए ऐसे रिएक्शन को हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। कौन सा रिएक्शन कहते हैं? एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। एक्सोथर्मिक का मतलब, थर्मिक का मतलब ही होता है भाई जिसमें से गर्मी निकले, जिसमें से हीट निकले। तो ये रही हमारी पहली एक्टिविटी जो हमने देख ली। हमने देखा मैग्नीशियम जला ऑक्सीजन में और हमें मैग्नीशियम ऑक्साइड दिया। जब ये जल रहा था तो बहुत सारी गर्मी और बहुत सारी लाइट निकल रही थी, और इस वजह से इस रिएक्शन को हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन का नाम देते हैं। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं ना, एक और एक्टिविटी कर लेते हैं इसी के साथ। मैं आपको एक्टिविटी पे एक्टिविटी इसलिए करा रहा हूं क्योंकि इसके बाद ना एक धमाकेदार सरप्राइज मिलेगा आपको। क्या सरप्राइज है, बस वीडियो को देखते चलना, ठीक है। एक्टिविटी नंबर 1.2, देखो यार एक एक चीज इस वीडियो की एनसीईआरटी की है, एक एक वर्ड, एक्टिविटी, लाइन, जो कुछ भी हम यूज कर रहे हैं सब एनसीईआरटी की है। आप अपने बुक को ओपन करके देख सकते हो, ठीक है। चलो 1.1 एक्टिविटी करने के बाद हम एक्टिविटी 1.2 करेंगे। इस एक्टिविटी में भी हमें कुछ इंस्ट्रूमेंट्स चाहिए। क्या चाहिए? सबसे पहले हमें चाहिए लीड नाइट्रेट सोल्यूशन। ये एक केमिकल है लीड नाइट्रेट सोल्यूशन। आप अपने कोनिकल फ्लास्क, ये जो बर्तन है कोनिकल फ्लास्क कहते हैं इसको हम, इसमें आप लीड नाइट्रेट सोल्यूशन ले लो अपने केमिस्ट्री लैब से, टीचर से थोड़ा सा उधार मांग लो, दे देगा वो आपको, ठीक है। अच्छा, दूसरा पोटेशियम आयोडाइड सोल्यूशन भी ले सकते हो आप, ठीक है। दो चीज आपको लेना है, एक लीड नाइट्रेट सोल्यूशन और दूसरा पोटेशियम आयोडाइड सोल्यूशन। एक चीज मैं आपको बता दूं, ये जो दोनों सोल्यूशन है या ये दोनों सोल्यूशन कलरलेस होते हैं। क्या होते हैं? कलरलेस होते हैं, इनका कोई कलर नहीं होता, पानी की तरह आपको एकदम साफ दिखेंगे ये, ठीक है। इसके अलावा आपको टेस्ट ट्यूब्स भी चाहिए। तो ये एक्टिविटी इन तीनों चीजों से हो जाएगी। इस एक्टिविटी में करना क्या है हमें, चलो देखते हैं स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। टेस्ट ट्यूब भी ले लिया हमने, अब एक्टिविटी करना शुरू करते हैं। सबसे पहला स्टेप क्या करना है हमें, take lead nitrate solution in a test tube. आपको लीड नाइट्रेट सोल्यूशन लेना है थोड़ा सा टेस्ट ट्यूब में, ठीक है, ले लिया हमने। इसके बाद क्या करना है भैया, इसके बाद जब हमने लीड नाइट्रेट सोल्यूशन ले लिया ना, फिर दूसरा स्टेप होगा हमारा पोटेशियम आयोडाइड, जो दूसरा सोल्यूशन है इसको इसमें मिला देना है हमें, पोटेशियम आयोडाइड सोल्यूशन को हमें इस वाले में मिला देना है। अच्छा ठीक है, हमने मिला दिया भैया। जैसे ही हम मिलाएंगे, हम लीड नाइट्रेट में जैसे ही पोटेशियम आयोडाइड को मिलाएंगे, होगा धमाका। और क्या होगा, जैसे ही हम मिलाएंगे ना तो हम देखेंगे कि भैया इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। ठीक है, यहां पर आपको कुछ प्रिसिपिटेट टाइप का दिखेगा, येलो प्रिसिपिटेट टाइप का दिखेगा, yellow precipitate of lead nitrate is formed. हमने जो दोनों सॉल्यूशन लिया था ना, ये दोनों सॉल्यूशन कलरलेस थे। क्या थे ये दोनों सॉल्यूशन? कलरलेस थे, इनका कोई कलर नहीं था। लेकिन हमने जब इन दोनों को मिलाया ना तो हमें येलो प्रिसिपिटेट मिला, एक नया कलर मिला येलो कलर का। ठीक है, बिल्कुल ऐसा ही आपको मिलेगा। ठीक है, तो भैया इस एक्टिविटी का जो रिएक्शन होगा वो कुछ ऐसा होगा कि जो हमारा, अ, ये है लीड नाइट्रेट, ये जब पोटेशियम आयोडाइड से मिलेगा तो ये क्या देगा, ये हमें देगा potassium iodide plus lead nitrate. ठीक है, ये पूरा इक्वेशन है, ये जानना जरूरी नहीं है, बस जानना आपको ये जरूरी है कि जैसे ही हम लीड नाइट्रेट, लीड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड, इन दोनों को जैसे हमने मिलाया ना तो हुआ क्या, पोटेशियम आयोडाइड, जब हमने इन दोनों को मिलाया ना तो हुआ क्या, कलर चेंज हो गया। क्या हुआ, कलर चेंज हो गया। तो पहले वाले में हमने देखा था बहुत सारा हीट और लाइट निकला था, दूसरे वाले में हमने देखा कि केमिकल रिएक्शन, जो दूसरा वाला केमिकल रिएक्शन हुआ उसमें कलर चेंज हो गया। तो दो चीजें हमने जानी, केमिकल रिएक्शन से कलर चेंज होता है, हीट और लाइट निकलती है। ठीक है, अच्छा और आपको मैं दिखाता हूं, और एक दो एक्टिविटी करते हैं और देखते हैं केमिकल रिएक्शन से क्या-क्या हो सकता है। नाउ आपको केमिकल रिएक्शन के एक दो और एग्जांपल्स देते हैं, जैसे NH3 plus HCl, NH3 ammonia gas होती है और HCl hydrogen chloride gas होती है। जब ये दोनों गैसेस आपस में रिएक्ट करेंगी ना तो ये NH4Cl देंगी, जिसको हम अमोनियम क्लोराइड कहते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि आप देख रहे हो दो गैसेस हैं, NH3 अमोनिया भी एक गैस है, HCl हाइड्रोजन क्लोराइड भी एक गैस है, और ये दोनों गैसेस जब आपस में केमिकली रिएक्ट करती हैं तो इन्होंने सॉलिड बना दिया। तो भाई केमिकल रिएक्शन में यह भी हो सकता है कि स्टेट बदल सकता है। ठीक है, जो हमारे रिएक्टेंट्स होते हैं उसका स्टेट कुछ और होगा और प्रोडक्ट का स्टेट कुछ और हो सकता है। तो अब तक हमने देखा कि भैया, अ, जो केमिकल रिएक्शन होता है उससे हो सकता है हीट एंड लाइट निकले, यानी टेम्परेचर चेंज हो जाए। हमने ये भी देखा कि केमिकल रिएक्शन से हो सकता है कलर बदल जाए। हमने ये भी देखा कि केमिकल रिएक्शन से हो सकता है उसकी अवस्था भी बदल जाए, गैस से सॉलिड भी हो सकता है। अच्छा एक और एग्जांपल आपको देते हैं, Zn plus S two S O four, Zn यानी जिंक हो गया, S2SO4 यानी सल्फ्यूरिक एसिड हो गया। जब हम जिंक और सल्फ्यूरिक एसिड को मिलाते हैं तो ये जिंक सल्फेट बनाता है और हाइड्रोजन गैस निकलती है। तो केमिकल रिएक्शन में यह भी हो सकता है कभी-कभी कि इवोल्यूशन ऑफ गैसेस यानी गैसेस भी निकलती हैं। तो हमने अब तक चार रिएक्शन देखे और चारों रिएक्शन में हमने देखा कि भाई जब केमिकल रिएक्शन होता है तो हो सकता है बहुत ज्यादा हीट निकले, यानी उसका टेम्परेचर भी चेंज हो सकता है। केमिकल रिएक्शन में टेम्परेचर चेंज होता है। हमने एक चीज और देखा, क्या देखा हमने कि जब हम दो चीजों को रिएक्ट कराएं तो हो सकता है चेंज ऑफ कलर भी हो सकता है, यानी कलर भी चेंज हो सकता है, ठीक है। और हमने क्या देखा, केमिकल रिएक्शन में यह भी हो सकता है कि भाई उसकी अवस्था यानी स्टेट बदल जाए। केमिकल रिएक्शन में यह भी हो सकता है कि गैसेस निकलने लगे, ठीक है। अब इन चारों एक्टिविटीज को करने का फायदा क्या मिला आपको मैं ये बताता हूं। From the above three activities, NCERT में आपको केवल तीन ही एक्टिविटी दी गई है, मैंने आपको चार एक्टिविटीज कराई हैं, ठीक है। इन चारों एक्टिविटीज को करने के बाद वी कैन से दैट, हम ऐसा कह सकते हैं कि any of the following observation, भाई हमने चार एक्टिविटीज करके चार अलग-अलग चीजें देखी। हमने यही चारों चीजें तो देखी ना कि भाई केमिकल रिएक्शन से हो सकता है स्टेट बदल जाए, यानी गैस से हो सकता है सॉलिड हो जाए प्रोडक्ट हमारा, हो सकता है प्रोडक्ट हमारे कलर चेंज कर ले, हो सकता है गैस निकलने लगे, या हो सकता है टेम्परेचर भी चेंज हो जाए। तो भाई हम ऐसा कह सकते हैं इन एक्टिविटीज को करने के बाद कि अगर इन चारों में से कोई भी चीज होती है, इसका मतलब केमिकल रिएक्शन हुआ है। समझ में आया? As we observe the changes around us, we can see there is a large variety of chemical reactions taking place around us. अब हमारे अगल-बगल कितने सारे केमिकल रिएक्शंस होते हैं, हम ऐसा कह सकते हैं बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस होते हैं जिनमें स्टेट चेंज हो जाती है, कलर चेंज हो जाता है, गैस चेंज हो जाता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है। जैसे आयरन वाला एग्जांपल ले लेते हैं। अगर हम आयरन को ना ऑक्सीजन से रिएक्ट कराएंगे ना तो ये आयरन ऑक्साइड देगा, और इस केस में क्या हुआ है, इस केस में इसका कलर चेंज हो गया है। आयरन का जो पहला कलर होता है वो एकदम चिकना होता है और आयरन जंग लगने के बाद कुछ ब्राउन कलर का हो जाता है, तो यहां पर कलर चेंज हुआ है। तो भाई इन चारों में से कोई ना कोई चीज होगी तभी हम कहेंगे कि केमिकल रिएक्शन हुआ है। ऐसे ही बहुत सारे केमिकल रिएक्शन हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, बहुत सारे अलग-अलग टाइप के केमिकल रिएक्शन और उनके सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन, यानी उनको सिंबल्स से कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, यही सारी चीजें हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। So are you ready? Let's get started with topic number 1.1, chemical equations. So इस चैप्टर के पहले टॉपिक में हम केमिकल इक्वेशन को आसान भाषा में लिखना सीखेंगे। एक एग्जांपल लेते हैं एक्टिविटी नंबर 1 का। इस चैप्टर में हमने जो पहली एक्टिविटी करी थी वो कौन सी थी? हमने किया था ना कि भाई जब हम मैग्नीशियम रिबन को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलाते हैं तो वो मैग्नीशियम ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है। तो किसी भी केमिकल रिएक्शन को इतने बड़े सेंटेंस में लिखने के बजाय हम उसे शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, चलो अपने स्पाइडर भाई से जानते हैं।
हाय बच्चा लोग, मैं तुम्हारा स्पाइडरमैन। तुम लोग सोच रहा होगा कि अपन यहाँ पे क्या कर रहा है। अपन तुम भाई लोग को ये बताने को आया ना कि अपन जो केमिस्ट्री में रिएक्शन वैक्शन करते हैं ना, उन रिएक्शन को अगर तू सेंटेंस में लिखने वाला है तो ये बहुत लेंदी हो जाता है, बोले तो लंबा हो जाता है। देखो अपन क्या है, अपन शॉर्टकट में काम करने वाले लोग हैं, तो अपन क्या करेंगे, इस रिएक्शन को भी शॉर्टकट में लिखेंगे। बिल्कुल write it in the form of word equation. अब ये वर्ड इक्वेशन का फॉर्म क्या है रे बाबा, ये तुमको प्रेम सर बताएगा, अपन को दुनिया को बचाने का है।
अपने स्पाइडरमैन ने ना बिल्कुल सही कहा है। क्या कहा उसने? कहा कि भाई किसी भी केमिकल रिएक्शन को ना सेंटेंस में लिखने के बजाय हम उसे छोटा करके लिख सकते हैं वर्ड इक्वेशन के फॉर्म में। अच्छा, वर्ड इक्वेशन क्या होता है, चलो पहले एक्टिविटी का एग्जांपल लेते हैं। पहले एक्टिविटी में हुआ क्या था? पहले एक्टिविटी में हुआ था कि भाई जैसे हमने मैग्नीशियम को ऑक्सीजन से रिएक्ट कराया या ऑक्सीजन के कांटेक्ट में जैसे ही मैग्नीशियम आता है ना, तो वो जलकर क्या देता है, हमें व्हाइट पाउडर सा कुछ प्रोडक्ट देता है जिसको हम मैग्नीशियम ऑक्साइड कहते हैं। अब इसी रिएक्शन को अगर हमें वर्ड इक्वेशन के फॉर्म में लिखना हुआ तो हम कैसे लिखेंगे? हम कुछ ऐसा लिखेंगे कि भाई दो चीजें कंबाइन हुई है, मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन, ये दोनों चीजें मिली हुई हैं और ये दोनों चीजें मिलकर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाती हैं। देखो जो दो चीजें मिलती हैं या तीन चीजें मिलती हैं उनको हम रिएक्टेंट्स कहते हैं, और मिलकर जो नई चीज बनती है उसको हम प्रोडक्ट कहते हैं। तो भाई किसी भी लंबे से केमिकल रिएक्शन को लिखने के बजाय हम उसे वर्ड इक्वेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं। जो जो चीजें कंबाइन हुई है वो एक तरफ, और जो चीजें कंबाइन होकर जो नई चीज बनी है वो एक तरफ लिखा जाता है। एक और एग्जांपल दे देता हूं। आपने देखा होगा कि जो लोहा होता है अगर हम उसे खुले आसमान के नीचे रख देते हैं ना तो उसमें जंग लग जाती है। उसमें कौन सा रिएक्शन होता है? उसमें भैया जो हमारा आयरन होता है वो हमारे एनवायरनमेंट के ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है। एनवायरनमेंट में बहुत सारा ऑक्सीजन है, ठीक है, अब भाप जो हमारा वाटर स्टीम होता है उस फॉर्म में ऑक्सीजन पाया जाता है। हमारे एनवायरनमेंट में बहुत सारे ऑक्सीजन है, लगभग 21% ऑक्सीजन पाया जाता है, ठीक है। तो आयरन को जैसे हम खुला छोड़ देते हैं बाहर के एनवायरनमेंट में ना, तो वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और क्या बनाता है, आयरन ऑक्साइड बनाता है, जो कि रस्ट होता है, जंग होता है, ठीक है। देख रहे हो आप इस रिएक्शन में भी क्या हुआ है, आयरन ऑक्सीजन मिले हुए हैं, इसलिए इनको हम रिएक्टेंट्स कहते हैं, और जो नई चीज बनकर आई है वो है आयरन ऑक्साइड, और इसलिए इसको हम प्रोडक्ट कहते हैं। हम किसी भी केमिकल रिएक्शन को वर्ड इक्वेशन के फॉर्म में क्यों लिखते हैं ये भी जान लो, ये भी बहुत जरूरी है भाई साहब। A word equation shows change of reactants to products through an arrow placed between them. अब देखो हमें क्या होता है ना, जैसे हम वर्ड इक्वेशन को देखते हैं ना, देखकर ही हमें पता चल जाता है कि भाई ये दोनों चीजें मिलकर ये नई चीज बनी हुई है। इस एरो से हमें सब कुछ पता चल जाता है। ये एरो हमें ये दिखाता है कि कौन सी कौन सी चीजें मिली हैं और कौन सी नई चीज बनी है। ठीक है, the reactants are written on the left hand side. आप देखते हो जो रिएक्टेंट्स है वो हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में लिखा जाता है। जो वर्ड इक्वेशन होता है ना उसके लेफ्ट हैंड साइड में, तुम अपना लेफ्ट हैंड उठाओ देख लो यही वाला साइड आएगा ना, तो लेफ्ट हैंड साइड में तुम्हें रिएक्टेंट्स लिखने हैं और राइट हैंड साइड में तुम्हें प्रोडक्ट्स लिखने हैं। रिएक्टेंट्स अगर एक से ज्यादा है तो उसके बीच में प्लस की साइन लगा दो, दो है तो प्लस की साइन लगा दो, तीन है तो प्लस की साइन लगा दो, और भी है चार भी है तो प्लस की साइन लगा दो। ठीक है, ऐसे ही जो हमारा प्रोडक्ट होता है अगर ये एक से ज्यादा है, जैसे कभी-कभी प्रोडक्ट में ना, अ, गैसेस भी इवॉल्व होती हैं, जैसे हाइड्रोजन गैस ही अगर इवॉल्व हो रही है तो इन दोनों को हम प्लस के साइन से अलग-अलग लिखेंगे। ठीक है, समझ में आया। अच्छा, अब ये एरो क्यों लगाया जाता है बीच में? The arrow head points towards the product. ये एरो का यूज किस लिए होता है भाई? देखो जिस तरफ भी एरो होता है ना, हम तुरंत समझ जाते हैं कि वो वाला साइड प्रोडक्ट वाला साइड है, यानी ये दो चीजें मिलकर जो नई चीज बनाई है उसी की तरफ एरो हमेशा रहता है। ठीक है, तो एरो हमें क्या बताता है? हमें बताता है कि डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन, मतलब रिएक्शन इस तरफ से इस तरफ के लिए हुआ है। देखो ये Chemical Reactions जो होते हैं ना वो इरिवर्सिबल होते हैं, वापस नहीं किए जा सकते हैं। मान लो ये जो एरो होता वो इस तरफ होता तो गलत होता। क्यों? क्योंकि जो मैग्नीशियम ऑक्साइड है ना उसको हम दोबारा मैग्नीशियम और ऑक्सीजन में कभी नहीं बदल सकते हैं। ये इरिवर्सिबल चेंजेस होते हैं, इसलिए ये जो एरो होता है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एरो हमेशा उसी साइड होता है जो प्रोडक्ट वाला साइड होता है। तो आपने एक चीज क्लियरली याद कर लेना है कि जो लेफ्ट हैंड साइड होता है वो रिएक्टेंट्स वाला साइड होता है, जो राइट हैंड साइड होता है वो हमेशा प्रोडक्ट वाला साइड होता है। अब हम इस चैप्टर की अगली टॉपिक पर आते हैं और Chemical Equations को और छोटे फॉर्म में लिखना सीखते हैं। अब तक हमने Chemical Equations को ना वर्ड इक्वेशन के फॉर्म में लिखना सीखा। किस इक्वेशन के फॉर्म में? अब तक हमने लास्ट स्लाइड में यही तो सीखा ना कि किसी भी केमिकल रिएक्शन को सेंटेंस में लिखने के बजाय हम उसे वर्ड्स में लिख सकते हैं, जिसको हम वर्ड इक्वेशन कहते हैं। क्या इसको और छोटा किया जा सकता है? अपना टकलू पूछ रहा है कि is there any shorter way of representing chemical equations? क्या हम इस वर्ड इक्वेशन को और छोटे फॉर्म में लिख सकते हैं क्या? और कोई शॉर्टकट है क्या? चलो अपने बैटमैन से पूछते हैं।
हाय बच्चा लोग, हम तोहरा सस्ता बैटमैन। ई सरवा टकलू हमरा से पूछलेस कि का हम लोग ई वर्ड इक्वेशन के भी और छोट कई के लिख सकीला का, तो हम ई टकलू के बतैली कि chemical equations can be made more concise and useful if we use chemical formula instead of words. ई टकलू के हम बतैली कि भाई केमिकल इक्वेशंस के ना वर्ड इक्वेशन में लिख देली तो छोटा हो गई, लेकिन हम वर्ड्स के बजाय अगर फॉर्मूला में लिखी ना तो ये वर्ड इक्वेशन और भी छोटा हो जाई। कैसे हुई ई तोहरा के प्रेम सर बताई है, हमरा के बैट वीमेन के खोजे जाए के बा।
बिल्कुल, हम किसी भी केमिकल रिएक्शन को छोटा करने के लिए सबसे पहले वर्ड इक्वेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं, और अगर हमें और छोटा करना है ना तो हम उन वर्ड्स के बजाय उन एलिमेंट्स के फॉर्मूला का यूज कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल लेते हैं, जो हमने पहली एक्टिविटी करी थी मैग्नीशियम वाला, उसका जो वर्ड इक्वेशन होगा वो यही तो लिखा जाएगा ना कि जो मैग्नीशियम था वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। नाउ अब हमें इस वर्ड इक्वेशन को और छोटे में लिखना है ना, तो हम इन वर्ड्स के जगह पर इन एलिमेंट्स के केमिकल फॉर्मूला का यूज करते हैं। जैसे इस वर्ड इक्वेशन को ना हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। ये जो शब्द यूज किए हैं हमने मैग्नीशियम, इसका फॉर्मूला क्या होता है? मैग्नीशियम एक एलिमेंट है, इसका फॉर्मूला Mg होता है। ऑक्सीजन भी एक एलिमेंट है हमारे पीरियोडिक टेबल का और इसका केमिकल फॉर्मूला O2 होता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड, इसका जो केमिकल फॉर्मूला होता है ये MgO होता है। तो हमने देखा वर्ड इक्वेशन को और छोटा किया जा सकता है और उसे केमिकल फॉर्मूला के फॉर्म में लिखा जा सकता है। हम किसी भी केमिकल रिएक्शन को हमेशा केमिकल फॉर्मूला के फॉर्म में लिखते हैं ताकि ये ज्यादा छोटा रहे और ज्यादा आसान रहे समझने में। ना एक चीज और आपको ध्यान में रखनी है, अगर हम किसी भी रिएक्शन का केमिकल फॉर्मूला लिख रहे हैं ना तो आपको एक चीज बहुत ज्यादा ध्यान रखनी है, क्या कि count and compare the number of atoms of each element on the left hand side and the right hand side. देखो जो दोनों तरफ है, एलएचएस जो है और जो हमारा आरएचएस है, देखो इन दोनों साइड ना जो नंबर ऑफ एटम्स होने चाहिए वो हमेशा बराबर होने चाहिए, इसलिए आपको काउंट करना पड़ेगा। जितना एटम इधर है उतना ही एटम इधर भी होना चाहिए। अब देखो इसको काउंट करो, चलो हम काउंट करते हैं और देखते हैं क्या बराबर है क्या। देखो यहां पर Mg 1 है तो यहां भी Mg जो है ये 1 ही है। यहां पर O यानी ऑक्सीजन का एटम 2 है, लेकिन यहां पर ऑक्सीजन का एटम केवल एक ही है। तो भैया यहां पर नंबर ऑफ एटम सेम नहीं है। Is the number of atom of each element same on both the side? क्या दोनों सेम है? बिल्कुल नहीं, ये बिल्कुल भी सेम नहीं है। यहां पर ऑक्सीजन का 2 एटम है, लेकिन यहां पर ऑक्सीजन का केवल एक एटम है। और ऐसे इक्वेशन को हम अनबैलेंस्ड इक्वेशन कहते हैं। क्यों? क्योंकि the mass is not the same on both sides of the equation. हम देख रहे हैं कि भाई इस साइड ऑक्सीजन के एटम का मास ज्यादा है, यहां पर दो एटम्स हैं, लेकिन यहां पर केवल एक ही एटम है। एक एटम का जो वजन होगा वो कम होगा, दो एटम का जो वजन होगा वो ज्यादा होगा। तो इसको हम अनबैलेंस्ड इक्वेशन क्यों कहते हैं? क्योंकि इस साइड मास जो है वो ज्यादा है और इस साइड जो मास है वो थोड़ा कम है। जो मास है वो अनइक्वल है, इसलिए इसको हम अनबैलेंस्ड इक्वेशन कहते हैं। ये जो हमारा इक्वेशन है ये एनसीईआरटी का वन पॉइंट सेकेंड इक्वेशन है और ये इक्वेशन एक स्केलेटल केमिकल इक्वेशन है, या इसको हम अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन भी कह सकते हैं। अब हम इस चैप्टर के अगले टॉपिक पर चलते हैं और इस टॉपिक में हम सीखेंगे कि भाई साहब बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन क्या होता है। अब तक हमने अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन पढ़ा, अब हम सीखेंगे कि बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन किसे कहते हैं। हमने क्लास नाइन्थ में एक लॉ पढ़ा था, law of conservation of mass. ये लॉ हमें क्या बताता है? ये हमें बताता है कि भाई साहब mass can neither be created not destroyed in a chemical reaction, यानी कोई भी केमिकल रिएक्शन हो रहा है, फॉर एग्जांपल आयरन और ऑक्सीजन के बीच में जो केमिकल रिएक्शन होता है वो हमें आयरन ऑक्साइड देता है, बिल्कुल देता है, जंग यानी आयरन ऑक्साइड यानी रस्ट होता है, ठीक है। अच्छा, हमने देखा कि भाई किसी भी केमिकल रिएक्शन में जो मास होता है वो ना घटाया जा सकता है ना बढ़ाया जा सकता है, यानी फॉर एग्जाम्पल इस तरफ आयरन का केवल एक एटम है तो इस तरफ भी आयरन का एक ही एटम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि इधर आयरन का एक एटम है और इधर जाकर आयरन का दो एटम हो जाएगा। अगर ऐसा होता है तो ये अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन कहलाता है, ये बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन नहीं कहलाएगा। अगर हम इसे दूसरे भाषा में समझना चाहें तो total mass of the elements present in the product is always be equal to the total mass of elements present in the reactants, यानी जो रिएक्टेंट्स होता है उसका मास और जो प्रोडक्ट होता है उसका मास हमेशा इक्वल होना चाहिए, तभी ये केमिकल इक्वेशन बैलेंस्ड कहलाएगा। अच्छा, इसको हम और आसान भाषा में कहना चाहें तो total number of atoms of each element remains the same before and after a chemical reaction, यानी केमिकल रिएक्शन के पहले जितने नंबर ऑफ एटम्स होंगे केमिकल रिएक्शन के बाद भी उतने ही एटम्स पाए जाएंगे, तभी ये केमिकल इक्वेशन बैलेंस्ड कहलाएगा। ठीक है, चलो एक एग्जांपल लेते हैं और देखते हैं कि बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन क्या होता है। जैसे हमने एक्टिविटी नंबर थ्री करा था जिसमें हमने जिंक को सल्फ्यूरिक एसिड से मिलाया था तो हमें प्रोडक्ट मिला था जिंक सल्फेट और इसके साथ साथ हाइड्रोजन गैस भी निकली थी।
बिल्कुल यही था हमारा एक्टिविटी। अच्छा, इसको अगर हम केमिकल फॉर्मूला के बेस पे लिखना चाहें तो हम कैसे लिख सकते हैं? हम जिंक का केमिकल फॉर्मूला लिख दें। जिंक का केमिकल फॉर्मूला क्या है? Zn है। सल्फ्यूरिक एसिड का केमिकल फॉर्मूला क्या है? H2SO4 है। और यहीं पर जिंक सल्फेट का केमिकल फॉर्मूला क्या है? ZnSO4 है। और हाइड्रोजन का केमिकल फॉर्मूला H2 है। अच्छा, अब हमने इसका केमिकल फॉर्मूला तो लिख दिया, अब हमें पता करना है ये बैलेंस्ड है या अनबैलेंस्ड है। कैसे पता चलेगा? जितने नंबर ऑफ एटम्स इधर हैं उतने ही नंबर ऑफ एटम्स इधर भी होने चाहिए, हमें काउंट करना है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। केमिकल रिएक्शन हमारा यही था। अब इसमें देख रहे हो आप, एक एलिमेंट जिंक है तो हम यहां पर जिंक लिख देंगे, एक एलिमेंट हाइड्रोजन है तो हम यहां पर हाइड्रोजन लिख देंगे, एक एलिमेंट सल्फर भी है तो हम सल्फर भी लिख देंगे, और एक एलिमेंट यहां पर ऑक्सीजन भी है तो हम ऑक्सीजन भी लिख देंगे। एक ऐसा टेबल बना दो, एक तरफ एलिमेंट्स लिखो, जितने भी एलिमेंट्स इस केमिकल रिएक्शन में यूज हुए उन सभी एलिमेंट्स के नाम लिख दो, और एक तरफ लेफ्ट हैंड साइड में कितने एटम्स हैं और राइट हैंड साइड में कितने एटम्स हैं, इन दोनों को काउंट करना है। ठीक है, अच्छा जिंक पहले काउंट करते हैं। सबसे पहले जिंक यहां पर दिख रहा है आपको, जिंक अकेला है, केवल एक ही एटम है जिंक का लेफ्ट हैंड साइड में, तो हमने एक लिख दिया। राइट हैंड साइड में भी देख लो, जिंक का केवल एक ही एटम है, जिंक यहां पर अकेला है, ना तो इसके अगल बगल कुछ है और ना ही हो सकता है। ठीक है, तो दोनों तरफ जिंक हमारा एक एक एटम ले रहा है, यानी जिंक बिल्कुल बैलेंस्ड है। ठीक है, अच्छा अब दूसरा एलिमेंट लेते हैं हाइड्रोजन। यहां पर हम देख रहे हैं हाइड्रोजन के दो एटम है, यहां भी देख लो हाइड्रोजन के दो एटम है, तो भैया हाइड्रोजन भी हमारा बैलेंस्ड है, दोनों तरफ दो दो एटम है। ठीक है, अच्छा सल्फर देख लो, यहां पर सल्फर अकेला है, ठीक है, यहां पर भी सल्फर अकेला है, यानी दोनों तरफ एक एक एटम है, तो भैया सल्फर भी हमारा बैलेंस है। और यहां पर हम देख रहे हैं ऑक्सीजन के पास चार एटम है, यहां पर भी ऑक्सीजन के पास चार एटम है, आप देख रहे हो ऑक्सीजन के पास चार एटम, ऑक्सीजन के पास चार एटम, तो भैया दोनों तरफ चार चार है, यानी ये जो हमारा केमिकल इक्वेशन है ये पूरी तरीके से क्या है, बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है। अच्छा, हमने एक केमिकल इक्वेशन पढ़ा था मैग्नीशियम वाला, Mg plus O2 gives us MgO। अब देखो, अब हमको बताओ कि ये बैलेंस है कि अनबैलेंस्ड है। यहां पर मैग्नीशियम का एक ही एटम है, यहां पर भी मैग्नीशियम का एक ही एटम है, यहां पर ऑक्सीजन का दो एटम है, लेकिन यहां पर ऑक्सीजन का केवल एक ही एटम है। इसको हमको करना पड़ेगा बैलेंस। कैसे करेंगे बैलेंस? तो भैया यहां पर दो है तो यहां भी दो होना चाहिए, तो हम लिख सकते हैं Mg plus O2 gives us 2MgO। देखो भैया यहां पर तुम 2 नहीं लगा सकते क्योंकि इसका केमिकल फॉर्मूला ही बदल जाएगा। फिर हम हमेशा देखो इसको बॉक्स में कर देना, इससे छेड़खानी नहीं होनी चाहिए, इसके आगे ही कुछ लगाना है तो लगाना। ठीक है, अब हमने 2MgO लगा लिया, लेकिन अब यहां पर दिक्कत है, यहां पर एक ही मैग्नीशियम है, मतलब ऑक्सीजन तो बैलेंस हो गया, यहां पर दो एटम, यहां भी दो हो गया, लेकिन अब यहां पर मैग्नीशियम एक ही था, लेकिन इस तरफ मैग्नीशियम दो है, तो अब इधर भी हमें टू लगाना पड़ेगा। तो हमारा जो बैलेंस्ड इक्वेशन होगा two M G plus O two gives us two M G O. तो भैया हमने बैलेंस कैसे किया ये आपको सीखना पड़ेगा। तो अब हम सीखेंगे बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन, जो इस पूरे चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। और हम एज एन एग्जांपल यही केमिकल इक्वेशन लेंगे। ये देख रहे हो ये अनबैलेंस्ड है। कैसे? यहां पर देखो एफ ई आयरन के पास एक ही एटम है, लेकिन यहां पर आयरन के पास तीन एटम है, हमें बैलेंस करना है। यहां पर देखो ऑक्सीजन के पास एक ही एटम है, यहां पर ऑक्सीजन के पास चार एटम है, हमें बैलेंस करना है। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूं कि भाई आप किसी भी केमिकल इक्वेशन को, किसी अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन को बैलेंस कैसे कर सकते हो। बैलेंसिंग केमिकल इक्वेशन, ये इस पूरे चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है कि किसी भी केमिकल रिएक्शन को हम बैलेंस कैसे करते हैं। ये वाला जो केमिकल इक्वेशन यहां पर हमने लिया है ये एक अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन है। आपके सामने मैं बड़ी आसानी से इसे बैलेंस करके दिखाने वाला हूं। कैसे अनबैलेंस है, क्योंकि यहां पर देख रहे हो आयरन का एक ही एटम है, लेकिन यहां पर आयरन का तीन एटम है। यहां पर ऑक्सीजन का एक एटम है, लेकिन यहां पर ऑक्सीजन का चार एटम है। अनबैलेंस्ड है, इसे हमें बैलेंस करना है। यहां पर हम जो मेथड यूज करेंगे वो हिट एंड ट्रायल मेथड कहलाता है। ये सबसे आसान मेथड है। और भी बहुत सारे तरीके होते हैं किसी केमिकल रिएक्शन को बैलेंस करने के, जिसको मैं आपको आगे बताऊंगा, शॉर्टकट भी होता है, लेकिन सबसे पहले इसे सीख लो ताकि आप आसानी से आगे कर पाओ, जैसे मैं अब कर पाता हूं। ठीक है, अच्छा आपको पहला स्टेप क्या करना है, Draw boxes around each formula and do not change anything inside the formula. जो हमारा अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है ना, उसके हर फॉर्मूले के चारों तरफ हमें बॉक्सेस बनाने हैं, कुछ ऐसा। एफ ई के चारों तरफ हमने बॉक्सेस बना दिए, एच टू ओ के चारों तरफ हमने बॉक्सेस बना दिए, इस वाले फॉर्मूला के भी चारों तरफ हमने बॉक्सेस बना दिए और एच टू के भी चारों तरफ हमने बॉक्सेस बना दिए। ठीक है, पहला स्टेप हमने कर लिया। अब क्या करना है, इसका नाम है हमारा पहला इक्वेशन हो गया ये। ठीक है, हमें सबसे पहले यही करना है कि भाई जो अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन होगा इसके चारों तरफ हमें बॉक्सेस बना देने हैं। Second step, list the number of atoms of different elements present in the unbalanced equation. अब देखो ये जो हमारा पूरा इक्वेशन है ये अनबैलेंस है, तो पहले हम ये चेक करेंगे कि कितना अनबैलेंस है, कितना और ऐड कर दें कि बैलेंस हो जाए। इसके लिए हम बनाएंगे टेबल कुछ ऐसा। आपने देखा है कि इस पूरे केमिकल इक्वेशन में आयरन का यूज हुआ है, तो सबसे पहले हम लिखेंगे आयरन, फिर हाइड्रोजन का यूज हुआ है तो फिर हम लिखेंगे हाइड्रोजन, और फिर ऑक्सीजन का यूज हुआ है तो हम लिखेंगे ऑक्सीजन। और लेफ्ट हैंड साइड में इसके कितने एटम्स हैं और राइट हैंड साइड में इसके कितने एटम्स हैं, ये हमें काउंट करके पहले लिख लेना है, ठीक है। चलो पहले आयरन का देखते हैं। आयरन के लेफ्ट हैंड साइड यानी रिएक्टेंट्स वाला जो साइड है वहां पर आयरन का केवल एक एटम है, तो हमने लिख दिया यहां पर आयरन का एक एटम है। लेकिन इस साइड आप देख रहे हो आयरन का तीन एटम है, तो हमने लिख दिया आयरन का तीन एटम है यहां पर। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का यहां पर आप देख रहे हो दो एटम है, H2 है, तो यहां पर हम लिखेंगे दो। राइट हैंड साइड पर भी हाइड्रोजन का दो है, तो इस तरफ भी दो लिख दो, मतलब हाइड्रोजन बैलेंस है, ठीक है। बस आयरन को बैलेंस करना है और ऑक्सीजन को बैलेंस करना है। यहां पर ऑक्सीजन का केवल एक ही एटम है, लेकिन यहां पर ऑक्सीजन के चार एटम है। तो अब हमने देख लिया कि भाई हमें आयरन और ऑक्सीजन को बैलेंस करना है, बस इसलिए ये टेबल बनाना है ताकि आपको पता चले कि कौन से कितना बैलेंस करना है, ठीक है। दो स्टेप हमने देख लिया। अब एक्चुअल हम बैलेंसिंग स्टार्ट करते हैं, यही है हमारे इक्वेशन, इसको बैलेंस करना स्टार्ट करते हैं। Start balancing with the compound having maximum number of elements. In that compound start with element having maximum number of atoms. क्या कह रहा है? कह रहा है कि भाई देखो इस पूरे केमिकल फॉर्मूला में ना सबसे ज्यादा एलिमेंट्स किस फॉर्मूला में है। इसमें एक ही एलिमेंट है, इसमें दो एलिमेंट है, इसमें एक एलिमेंट है, लेकिन यहां पर ज्यादा है, ठीक है। यहां पर आप देख रहे हो ज्यादा है, आयरन के तीन एटम्स हैं, ऑक्सीजन के चार एटम्स हैं। तो सबसे पहले हमें इसे बैलेंस करना होगा और इसमें भी वो एलिमेंट चूज करेंगे जिसके पास सबसे ज्यादा एटम है। यहां पर ऑक्सीजन के पास सबसे ज्यादा एटम है, इसलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऑक्सीजन को बैलेंस करेंगे, ठीक है। यहीं से हमारा एक्चुअल बैलेंसिंग स्टार्ट होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ऑक्सीजन को बैलेंस करेंगे। कैसे बैलेंस करेंगे? टेबल यूज करेंगे हम। टेबल में क्या-क्या लिखेंगे? टेबल में एक तरफ एटम्स ऑफ ऑक्सीजन, यानी पहले हमें ऑक्सीजन को बैलेंस करना है, तो एक तरफ लिख लो एटम्स ऑफ ऑक्सीजन, उसके बाद एक तरफ लिख लो रिएक्टेंट्स में कितने एटम हैं और प्रोडक्ट्स में कितने एटम हैं, यानी लेफ्ट हैंड साइड कितने एटम है और राइट हैंड साइड कितने एटम है, तभी तो बैलेंस करोगे ना। तो चलो हमने लिख लिया। अब देखो यहां पर इनिशियल यानी बैलेंस करने के पहले कितने एटम्स हैं और बैलेंस करने के लिए कितने एटम्स चाहिए, ये भी हमें इस टेबल में लिखना होता है ताकि हम बैलेंस कर पाए, ठीक है। अब ऑक्सीजन की बात करते हैं। बैलेंस करने के पहले ऑक्सीजन के पास लेफ्ट हैंड साइड में कितने एटम है? एक एटम है। H2O में देख रहे हो ऑक्सीजन के पास केवल एक ही एटम है। चलो मैं साफ कर देता हूं, देख रहे हो ना, H2O में लेफ्ट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में हमें कंपेयर करना है कि ऑक्सीजन के कितने एटम्स हैं। यहां पर ऑक्सीजन के एक एटम्स हैं, हमने लिख दिया ऑक्सीजन का एक एटम है, लेकिन यहां पर ऑक्सीजन के चार एटम है। यहां पर एक है, यहां पर चार है, मतलब हमें यहां पर क्या करना है, फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तब ये इसके बराबर हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? फोर वन जा फोर हो जाएगा ना। तो हमारा जो पार्शियली बैलेंस इक्वेशन होगा वो कुछ ऐसा दिखेगा। हमने क्या कर दिया, हमने H2O में 4 का मल्टीप्लीकेशन कर दिया, बस। अब हमारा ऑक्सीजन बैलेंस हो चुका है और ये हमारा पार्शियली बैलेंस इक्वेशन है। अभी पूरी तरीके से बैलेंस नहीं है, अभी केवल हमने ऑक्सीजन को बैलेंस किया है, अभी आयरन को बैलेंस करना है, हाइड्रोजन को बैलेंस करना है, ठीक है। इसको हम इक्वेशन नंबर 2 कह देंगे, ठीक है। अच्छा चलो हमने ऑक्सीजन को तो बैलेंस कर लिया। देखो यार ये तुम्हें थोड़ा लेंदी लग रहा होगा लेकिन है बड़ा आसान, तुम इसको दो बार देखोगे ना तुम्हें बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा, प्रोसेस बहुत ईजी है। अब हमने ऑक्सीजन को बैलेंस कर लिया, अब हम अगला किसको बैलेंस करेंगे, यही हमारा केमिकल इक्वेशन है, इक्वेशन नंबर 2 यही तो था ना हमारा इक्वेशन नंबर 2। हमने यहां पर देख रहे हो ऑक्सीजन को बैलेंस कर दिया है, यहां पर 4 ऑक्सीजन और यहां पर भी 4 ऑक्सीजन, ऑक्सीजन बैलेंस है। अब हमें क्या करना है, now oxygen atoms are balance, oxygen balance हो गया है। अब हमें हाइड्रोजन एटम्स को लेना है। देखो हाइड्रोजन एटम पहले तो बैलेंस था, लेकिन जब हमने यहां पर 4 लिखा ना तो यहां पर 4 टू जा 8 हाइड्रोजन एटम्स हो गया, लेकिन यहां पर 2 ही है। तो भैया इस तरफ हमें बैलेंस करना पड़ेगा। कैसे बैलेंस करोगे, फिर से वही टेबल बनाओ, टेबल बनाओ, क्या लिखना है टेबल पे, atoms of hydrogen left hand side में कितने हैं और राइट हैंड साइड में कितने हैं, लिख लो। लेफ्ट हैंड साइड में हाइड्रोजन के कितने एटम्स हैं और राइट हैंड साइड में हाइड्रोजन के कितने एटम्स हैं। पहले ये लिखो कि बैलेंस करने के पहले कितने एटम्स थे और बैलेंस करने के बाद कितने एटम्स हो जाएंगे, ठीक है। बैलेंस करने के पहले देखते हैं, यहां पर लेफ्ट हैंड साइड में आप देख सकते हो, मैं इसको थोड़ा क्लियर कर देता हूं, यहां पर हाइड्रोजन के 4 टू जा 8 एटम्स है, तो लेफ्ट हैंड साइड में 8 एटम्स है हाइड्रोजन के, और राइट हैंड साइड में कितने एटम्स हैं, H के साथ 2 लगा है तो 2 एटम्स हैं, ठीक है। इस तरफ 8 है, इस तरफ 2 है, तो भैया हम इस 2 को 8 कैसे बनाएंगे, जब हम इसको 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, बिल्कुल। तो अब क्या करना है, अब ये जो केमिकल इक्वेशन है ना, इसमें बस आपको 4 से मल्टीप्लाई कर देना है। ये देखो यहां पर 2 है, 4 से मल्टीप्लाई किया तो 4 टू ज़ा एट ये भी हो गया और 4 टू ज़ा एट ये भी हो गया। अब हमारा जो इक्वेशन होगा वो कुछ ऐसा दिखेगा। अब हमारा हाइड्रोजन भी बैलेंस हो गया है, ऑक्सीजन भी बैलेंस हो गया है। कैसे, यहां पर देखो काउंट कर लो, देखो 4 टू ज़ा एट हाइड्रोजन हो गया और यहां पर भी 4 टू ज़ा एट हाइड्रोजन हो गया। यहां पर 4 ऑक्सीजन है, यहां पर भी हमारा 4 ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन तो दोनों बैलेंस हो गया। अब ये अभी भी पार्शियली बैलेंस इक्वेशन है, क्यों? क्योंकि अभी भी हमें आयरन को बैलेंस करना है। यहां पर एक ही एटम ऑफ आयरन है, यहां पर 3 एटम है आयरन के, अभी भी हमें बैलेंस करना है, लेकिन इसको हम इक्वेशन नंबर 3 लिख देंगे, ठीक है। अच्छा, अब हमारे पास जो इक्वेशन मिला है वो ये वाला इक्वेशन है इक्वेशन नंबर थ्री। अब हमें केवल हाइड्रोजन के एटम्स हमने बैलेंस कर लिए, ऑक्सीजन के भी बैलेंस कर लिए, अब हमें जो आखिरी एलिमेंट है आयरन, इसको बैलेंस करना है। बस इसको बैलेंस करने के लिए भी बिल्कुल वैसे ही टेबल बनाओ, ठीक है। टेबल में एटम्स ऑफ आयरन लिखो, यानी लेफ्ट हैंड साइड कितने एटम्स हैं आयरन के, राइट हैंड साइड कितने एटम्स हैं आयरन के, ये लिखो। पहले बैलेंस करने के पहले कितने थे और बैलेंस करने के बाद कितने हो जाएंगे ये भी हमें लिखना है। पहले बैलेंस करने के पहले देख लेते हैं। यहां पर आयरन के एक ही एटम है लेफ्ट हैंड साइड में अगर हम देखें तो, तो हमें यहां पे लिख देंगे वन, ठीक है। राइट हैंड साइड में कितने हैं, तीन है, तो इस तरफ हम लिख देंगे तीन, ठीक है। एक तरफ एक है, एक तरफ तीन है, तो इस एक को तीन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे ना मेरे भाई, बिल्कुल करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए बस हम क्या करेंगे, इस वन वाले आयरन में थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे और इस तरीके से जो हमारा बैलेंस्ड इक्वेशन होगा वो कुछ ऐसा दिखेगा। अच्छा आप देखो बैलेंस हो गया कि नहीं हो गया। देखो यहां पर ऑक्सीजन के पास तीन एटम्स हैं, यहां पर भी ऑक्सीजन के पास तीन एटम्स हैं, यहां पर देखो हाइड्रोजन के पास फोर टू जा एट एटम्स हैं, यहां पर भी देखो हाइड्रोजन के पास फोर टू जा एट एटम्स हैं, यहां पर देखो ऑक्सीजन के पास फोर ऑक्सीजन है, यहां पर भी ऑक्सीजन के पास फोर ऑक्सीजन है। अब ये क्या हो गया, अब ये बैलेंस हो गया। तो I hope आपको ये जो पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस था बैलेंसिंग का वो समझ में आया होगा। देखो यार एक बार में मुझे भी नहीं आया था, मैं टीचर हूं, मुझे भी नहीं आया था, प्रैक्टिस करनी पड़ती है। आप अगर इसी वीडियो को तीन बार देख लोगे ना, आपको बैलेंसिंग बड़े आसानी से आ जाएगा। चलो मैं आपको होमवर्क देता हूं और मुझे बैलेंस करके जरूर दिखाना। एक बहुत ही सिंपल सा मैं तुम्हें इक्वेशन दे रहा हूं, iron plus oxygen gives us FeO, iron oxide. इसको बैलेंस करके कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करो, मैं भी देखूं कि तुमने कितना सीखा है। ठीक है, तो बैलेंसिंग तो हमने सीख लिया, अब आगे देखते हैं। यार अब हमने बैलेंसिंग तो सीख ली है कि किसी भी केमिकल फॉर्मूला को तुम बैलेंस कैसे करोगे, ये हमने सीख लिया है। एक और आखिरी चीज सीख लेते हैं इस वीडियो को खत्म करते करते, और वो चीज क्या है, writing symbols of physical states. यानी केमिकल फॉर्मूला में ना हम फिजिकल स्टेट्स के भी सिंबल लिखते हैं। फिजिकल स्टेट का मतलब क्या होता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस। मतलब रिएक्शन में जो जो चीजें यूज हो रही हैं वो सॉलिड है कि लिक्विड है कि गैस है, हम इस चीज का भी यूज कर सकते हैं। लेकिन एक चीज यहां पर जान लो, देखो साफ साफ लिखा गया है कि ये नेसेसरी नहीं है, अनलेस अगर आपसे पूछा ना जाए तो आप केमिकल इक्वेशन में जरूरी नहीं है कि फिजिकल स्टेट्स लिखो ही लिखो। जैसे यहां पर सॉलिड लिखा है, गैस लिखा है, सॉलिड लिखा है, गैस लिखा है, तो जरूरी नहीं है लिखना, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए तो आप लिख सकते हो। ठीक है, अच्छा राइटिंग फिजिकल स्टेट्स, हम फिजिकल स्टेट्स लिखते क्यों हैं किसी भी केमिकल इक्वेशन में? भाई हम ऐसे भी तो लिख सकते थे ना, three F E plus four H two O, हमें ये सॉलिड गैस फिर सॉलिड गैस लिखने की जरूरत क्या है? देखो, to make a chemical equation more informative the physical states of the reactants and products are mentioned along with their chemical formula. किसी भी केमिकल इक्वेशन को और ज्यादा इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए, मतलब इस केमिकल इक्वेशन से अगर ये फिजिकल स्टेट लिखा रहेगा ना तो हमें आसानी से पता चल जाएगा कि भाई कौन सा सॉलिड है, कौन सा गैस है, कौन सा लिक्विड है। यहां पर देखो हमें पता चल जा रहा है कि भाई जो सॉलिड है वो गैस के साथ रिएक्ट कर रहा है, तो हमें सॉलिड और गैस प्रोडक्ट के तौर पर मिल रहा है। इसको और इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए हम फिजिकल स्टेट्स का यूज करते हैं। ठीक है, अगर कोई भी, अ, जो केमिकल है वो अगर सॉलिड है और केमिकल रिएक्शन में यूज हुआ है तो उसके सामने हम एस लिखते हैं। कोई भी केमिकल है वो हमारा लिक्विड है और केमिकल रिएक्शन में यूज हुआ है तो उसके सामने हम क्या लिखते हैं, उसके सामने हम एल का यूज करते हैं। कुछ भी अगर गैस है तो उसके सामने हम जी का यूज करते हैं, और अगर सोल्यूशन है तो हम एक्वस का यूज करते हैं, यानी ए और क्यू का यूज करते हैं दिखाने के लिए। ठीक है, तो ये फोर फिजिकल स्टेट्स हैं जो हम किसी भी केमिकल फॉर्मूला यानी केमिकल इक्वेशन को और इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। ठीक है, समझ में आया? Note that the symbol G is used with H two O. अब देखो जो हमने अभी बैलेंस किया था केमिकल इक्वेशन, इसको और इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए हमने देखो यहां पर सॉलिड गैस, सॉलिड गैस इसका यूज किया है, हमने फिजिकल स्टेट्स लिख दिया है। आप देख रहे हो यहां पर ये एच टू ओ, ये वाटर का फॉर्मूला होता है और वाटर तो लिक्विड होता है, लेकिन यहां पर गैस लिखा गया है। क्यों? क्योंकि भैया हमें यहां पर बताया जा रहा है कि जो वाटर है ना वो गैस के फॉर्म में लिया गया है, यानी वाटर वेपर के फॉर्म में लिया गया है। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल समझ में आया होगा। कभी-कभी क्या होता है ना कि, अ, किसी भी रिएक्शन में ना हम टेम्परेचर भी दिखाना पड़ता है, प्रेशर भी दिखाना पड़ता है, और किसके प्रेजेंस में वो रिएक्शन हुआ है वो भी दिखाना पड़ता है। तो हम क्या करते हैं, हम एरो के ऊपर बिल्कुल ऐसा लिख सकते हैं। चलो मैं इसको और डिटेल में आपको बता देता हूं। एक एग्जांपल लेते हैं, यहीं पर आप देख रहे हो एक जो कार्बन मोनोऑक्साइड है जब वो हाइड्रोजन के साथ मिलता है 340 एटॉमिक प्रेशर में, देखो यहां पर रिएक्शन होने का कंडीशन दिया गया है कि केवल 340 एटॉमिक प्रेशर में ही ये रिएक्शन होगा। तो जब कभी भी कंडीशन दिया रहे ना तो हम उसको एरो के ऊपर लिख सकते हैं। जैसे एक और एग्जांपल देख लो, ये पहला वाला एग्जांपल हमने देख लिया, एक और एग्जांपल देख लो, ये हमारा फोटोसिंथेसिस वाला एग्जांपल है। ठीक है, फोटोसिंथेसिस में जो रिएक्शन होता है ये वही वाला एग्जांपल है। फोटोसिंथेसिस में क्या होता है कि जो इन्वायरमेंट का कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो प्लांट्स खींच लेते हैं और जड़ से वो वाटर ले लेते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर आपस में रिएक्ट करते हैं सनलाइट और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में ही ये रिएक्शन होता है। तो इस रिएक्शन को होने के लिए यहाँ पर कंडीशन दिया गया है ना कि ये रिएक्शन तभी होगा जब सनलाइट और क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा। बिना क्लोरोफिल के कोई भी प्लांट अपना खाना नहीं बना सकता है, ये रिएक्शन होगा ही नहीं, ठीक है। तो ऐसे ही कभी भी किसी भी रिएक्शन में अगर हमें कंडीशन दिया है ना तो हम उसे एरो के ऊपर नीचे लिख सकते हैं। अब ये देखो लिखना जरूरी नहीं है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैंने फिर भी आपको बता दिया ताकि आपको पता हो और आपके पास कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन जो एनसीईआरटी में दी गई हो वो छूटे ना। So this is all about this video. इस चैप्टर के अगली वीडियो में जो कि लास्ट पार्ट होने वाला है, सेकंड पार्ट होने वाला है इस वीडियो का, उसमें हम टाइप्स ऑफ Chemical Reactions पढ़ेंगे। केमिकल रिएक्शन के कौन से कौन से टाइप होते हैं, हमारे अगल बगल में हम कितने टाइप के केमिकल रिएक्शन देखते हैं। देखो इस पहले चैप्टर से ना केवल एक ही टॉपिक कटा हुआ है और वो कौन सा है, ये, अ, ऑक्सीडेशन एंड रिएक्शन वाला, ठीक है, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन, ये टॉपिक कट हो गया है, ये आपके इस बार के एग्जाम में नहीं आ रहा है। बाकी हम इस चैप्टर से सभी टॉपिक्स अपने अगले वीडियो में कवर करेंगे। So till then keep supporting Educational Hix. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है ना तो हमारी मोटिवेशन के लिए यार एक लाइक तो बनता है। और कहीं से भी हम आपको किसी भी तरीके का पेड कोर्सेज नहीं प्रोवाइड करते हैं, तो एक मदद जरूर करिएगा कि अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी पता चल सके कि इतनी बेहतरीन कंटेंट आपको without paying a single penny मिल रहा है। So bye bye, take care, love you all, ख्याल रखिए अपना, अपनों का। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए सत श्री अकाल और जय हिंद।